इस क्लास को समझना है तो इसके पहले आपको मार्की तीन क्लास देखनी होगी वहाँ जाकर तीन क्लास देखकर आईए उसके बाद चौथी क्लास स्टार्ट करिए इस क्लास से संबंदी तो आपको फ्री में PDF चाहिए, आनलाइन मार्क टेस्ट देना है तो आपको www.globaliti.org पर जाना होगा, उसके बाद ही आप इस सुविधा कलाव उठा सकते हैं आज हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की और हमारा आज कहिए रहा हमारा पहला क्वेश्चन क्या है, हमने पहले ही बताया पहली बात कितना भी कठीन प्रस्ण हो, घबलाना नहीं है जब प्रस्ण आजाए, आप सबसे पहले प्रस्ण को दो बार, तीन बार पढ़िए अंतर मन में सोचिए कि इस प्रस्ण के बारे में या इस प्रस्ण से सम्बंदित हमने कभी कुछ पढ़ा या नहीं पढ़ा तो जाहिर सी बात ही आपके लिए कठीन है अगर पढ़ा है तो आपको प्रस्ण पढ़ने के साथ ही आंसर दिमाग में घूमने लगेंगे हमारा प्रस्ण क्या है आज का अलुमिनियम चाला को सोल्डर करने है तो किस प्रकार के सोल्डरिंग फ्लक्स का यूज करते हैं देखो इस question का की point बोला है कि किस प्रकार के सॉल्डरिंग फ्लक्स का यूज करते हैं यह कोई mathematical formula नहीं है इस चीजों को आपको सिर्फ जानना है तो इसमें कौन सा यूज करते हैं इसमें यूज करते हैं karel light karel light flux का यूज किया जाता है aluminum chalok को soldered करने के लिए किस प्रकार के flux का यूज करते हैं karel light का यूज करते हैं अगला question है अगला question बोला है पिगले हुए solder को बार-बार पिगलाने के लिए क्या प्रभाव पड़ता है what is the effect on molten solder due to repeated melting पिगले हुए solder को बार-बार पिगलने से क्या प्रभाव पड़ता है देखिए हिंदीन लोग की बड़ी अजीब लिखी हुई होती है यह बोलना है एक हमारा पिगला हुआ solder है जैसे हम किसी solding सारन को लेकर किसी चीज को sold करते हैं किसी चीज को जोडते हैं उसके बाद वहाँ पे थोड़े बहुत हमारे solding island के particle पड़े हुए होते हैं हम चाहें उस solding art जो पिगला हुआ है एक बार milk हो चुका है उसको फिर से हम पिगला है फिर से जोडने में ले ले तो सकते हैं लेकिन उसकी जो strength है वह घड़ जाएगी कैसे जैसे आपके घर में milk होता होगा मिल्क को आप बार बार boil करते हो जैसे मिल्क को बार बार करते हो एक बार when we boil किये रख दिये ठंड़ा हो गया फिर आप कुछ केवाद उस मिल्क को बाइल कि यह तो धीर धीर क्या होगा मिल्क जो आपका होगा क्योंकि मिल्का कजामिस लिए हैं क्योंकि हां मिल्क से सब लोग09 परिचित है आप जब बार बार इसको बॉइल करेंगे अ मिल्क में वार्टर कंटेंट होता है जब करेंगे तो हर मिल्क पाउडर में कनवर्ट हो जाएगा बिल्कुल सूखा पाउडर बन जाएगा तो क्या हुआ जब हम वाटर को जब हम मिल्क को बार-बार बॉयल कर रहा है तो उससे वाटर जो हमारा कंटेंट है धीरे-धीरे घट रहा है एक ऐसी कंडिशन आ जाएगी कि पूरा-पूरा वाटर मिल्क से बाहर हो जाएगा और क्यों क्या बचेगा मिल्क पाउडर बचेगा तो उसी तरीके हम देखे बोल रहा है पिगले हुए सोल्डर को बार-बार पिगलाने से क्या इस पड़ेगा तीन कंटेंट इस बिल्कुल सही राइट कोईशन इसका पहला ही है जो उसमे कोंब भी बहुत वीक हो जाएगी ऐसे सोल्डर पार्टिकल का हमें रियूज नहीं करना चाहिए कोशिस करना चाहिए कि हमारे पास पर्याप्त मातरह में सफफाई के लिए और जो हमारी गन होती है सौल्डिंग गन होती है उसका यूज करे और जो है उसके लिए आप पार् करें जितना सोल्ड करें यहां गलत बोल रहें यहां पर सोल्ड करने की बात हो रही है जितना भी हम चीज सोल्ड करना हो और जो हमारी सोल्डिंग आयरन हो उसको बराबर साफ कर लीजी फाइल आती है रेती बोलते हैं उस पे आप कुछ-कुछ देर के बाद जैसे जैसे आप करिए उसको साफ करते लिए उसके सर्फिस को विल्गूल स्मूथ रखिए ताकि जब आप सोल्डिक आरम को उसमें चिपका है तो आसानी से चिपका है कि जब उसमें क्या बोलते हैं टीन कंडेंट के पास ले जाए तो आसानी से आप सोल्डिक कर पाई चीजों को तो यह कंटेंट खतम हो जाएगा और तो में बचेगा क्या सूखा पाउडर बचेगा इसका राइट अंसा जाएगा टिन कंटेंट उसमें से खतम हो जाएगा अगला क्वेश्चन है केबल के पीवीसी कुछ आलक का क्या हो गया अत्यधिक धारा लंबे समय तक सेम चीज वही आ गई अगर हम देखें पीशले कोश्चन में इस कोई विशेस अंतर नहीं है आपके पास घर में वायरिंग होती है ठीक है वायरिंग होती है तो सबसे अच्छे एक्जामपन हम बताएं वायरिंग के लिए जो आपका हीटर में वायर लगा होता है हीटर में हम वाली वायर सबसे उस होती है बराबर हैं ज़ें कि सबसे पहले जो डैमज होगी आप देखेंगी हमारे घर की अन्यवाईरिक हैप पेश्चा हीटर वाली वायर जल्दी mikey क्यूंकि हीन्हीट जहादा HOL Coast GPA होता है थो उसका ऊप täशनों वहारी परत होगी तो तो उस पे effect पड़ेगा, धीरे-धीरे कैसी condition आएगी, उसकी जो insulation strength है, वो घटती रहेगी और हमारा insulation failure हो सकता है, तो कहने के मतलब heat, दुनिया का जितना भी lasis होगा, दुनिया का जितना भी lasis होता है, वो heat के फाम में ही होता है, आप सब जानते हैं, दूसरी बात, जब बार बार supply दोगे, तो conductor हमारा heat होगा, conductor हमारा जो conductor कौन सा, जो हमारे PVC के अंदर conductor है, PVC का full farm क्या है, आप सब जानते है polyvinyl chloride है, जब उसके अंदर हमारा बार बार supply जाएगी, हीटिंग होगी, तो हमारा जो PVC है, वो भी insulate होगा, उसकी एक हर आदमी के सीमा होती है, बोलते हैं कि तुम कितनी बार कोई हमें बार बार गाली देगा, या कुछ भी कहेंगे, तो हम कितनी बार सुनेंगे उसको, एक सीमा होती है, कभी न कभी तो एकसी समय आएगा, हमरी उसे reaction भी देंगे, भाई बार बार हमको तुम तोड़ोगे, तो कभी न कभी हम तुम को तोड़ेंगे, तो वही चीजा जब उसके अंदर से heat बार बार flow होगी, तो एक ऐसी condition आएगी, उसके बरदास के बाहर हो जाए, किसके जो PVC है, जो उसका insulation है, वो धीरे-धीरे अपनी छमता को खो देता है, तो कहने का मतलब क्या होगा, voltage drop increase, voltage drop decrease, insulation resistance increase, insulation resistance decrease, किसका PVC का, देखो, insulation PVC का decrease होना, conductor का decrease होना, दोनों अलग अलग case है, क्योंकि conductor, देख केस में, देख की हम यहाँ बात करते हैं, आपके तीन ही element होत होते हैं, conductor, semiconductor, और insulator, तीन ही element होते हैं, इन में, दोनों में, बिल्कुल, जमीन आसमान का फर्क है, दोनों में, बिल्कुल indirectly, प्रोपोस्टन है, दोनों, ठीक है, अगर, हमारा insulator है, इंसुटर काउंट ना ही समय, PVC का, जो हमारा PVC है, पाली उनायल क्रोएट के जो उपरी त हो चाहे, वो insulator ही समय, अब जब इसका heat बढ़ाओगे, PVC का, जब इसका heat बढ़ाओगे, तो क्या होगा, इसका insulation resistance घटेगा, इसका insulation resistance घटेगा, क्या घटेगा, insulation resistance, insulating resistance इसका घटेगा, इसका insulation resistance घटेगा, लेकिन जब conductor के case में जाओगे, heat बढ़ेगी, आतकर मुझे करना थेदी हैं कंडेक्टर में हीट बढ़ेगी तो रजिस्टेंस भी बढ़ेगा किंडेक्टर में हीट के साथ रजिस्टेंस भी बढ़ієगा ठीक है ना इसुलेटर में अगर किडीर हही पटैन्स घेका है कि इस किसका काम कर रहा एजा वरक एजा इंसुलेटर किसके लिए जो हमारा केबल के अंदर कंड़क्टर है अगला कोस्चन बोला विच मैथड आप केबल लेइंग शूटेबल फर कंजेस्टेड एरिया कंजेस्टेड का मतलब घनी हुई घनी हुई चीजों के जगए मतलब छोटी जगाओं में घनी जगाओं कौन सा यूच करते हैं रैकी नियर डक्ट पाइप एलांग बिल्डिंग डारेक ड्राउंडिंग अब देखो कल हमने बताया था रैक्तिन पाइप किसके लिए यूच करते हैं जो उत्पास सायंत होते हैं हमारे बड़े-बड़े साय अगला क्वेश्चन है इस भूमिगत केबल में एक से इंगित भाग का नाम बताईए कल हमने इस क्वेश्चन को तीन बार बताया है आज फिर से क्वेश्चन अगर हमारा कल का वीडियो इसने देख लिया है और बिलकुल गारेंटी साथ कह रहा हूं बहुत कुछ तो नहीं लेकिन फिर भी काफी कुछ आपका क्लियर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए तो इसके लिए मैं बार बार हाँ जोड़ के आपसे कह रहा हूं कि एक बार पीछे वाली क्लास देख लो बेटा अगर आगे मज़ा लेना है तो पीछे वाली क्लास देखना ही पड़ेगा क् चीज़े को रिलेट करके नहीं पढ़ोगे समाज नहीं पाओगे जीवन में कभी और हम यहां पर आपको पढ़ा ही नहीं रहें साथ-साथ आपकी थेयरी भी तैयार हो रही है यहां से पढ़ने के बाद जब बुक पढ़ोगे या कुछ भी पढ़ोगे तो लगे गया इससे जाना तो हम ने वजी विश्चन में कर लिए जब सर्बता रहे थे ठीक है हम बार बार बोले कि सिंबास यूज कर लो कहा है नहीं से उज़ करते हो नहीं समस्याइज खतम हो जाएगी थोड़ी जगा कम है फिर से हम ही रेज करके लिखते हैं सिंबास एक ट्रिक है सिंबास यूज कर लो निखातम बाद सिम्भास बोले तो सर्विंगं भूले तो आर्मरेंग तो तो हम में बेडिंग उसके बाद मेटाइलिक सीथ अ मेटाइलिक सीथ धात्वी काउचन बोलते हैं दी में धात्वी कौचन हिंदी में धात्वी कौचन कोच मतलब क्या होता है सुरच्छा सुरच्छा के लिए आवरान जैसे की उसमें महा भारत आपने देखिए हो विदान वीर कर्ण के पास कवच कुंडल थे जब तक कोई मार नहीं सकता तो कवच का मतलब होती है सुरच्छा यह भ बाद को कोर का मतलब होता है हमारा जो कन्डेक्टर होता है जो तीन कोर निकले हुए है देखो यहां पे आर वाई बी निकले हुए है ठीक अब पूछा है पेंचेंज कर देते हैं क्योंकि रेट बहुत ज्यादा हो गया है दिमाग रेट हो जाएगा आप लोगों का सर्विंग बेडिंग अर्मरिंग लेट सीथ दिया हुआ है पूछा है कि यह कौन सा है है अब देखो हमने क्या बताय है लेट सीथ है भाई बताया आपकी तो नहीं बताया आपकी सिंध करना समबास यह यसे यूज करोगे मेटाइलिक सीथ की बात जहां पर आई यहां पर जाहिए यहाँ देख के यहाँ यहाँ पढूए यहां पर इंसुलेशन गी यहाँ पर क्या है जो देखी देखिए किसपे आवगाें सीमबास कर रहा है तो कहांसे मैं अगली कोस्चन कैसे पाल करते हैं कैसे सार्ट सर्कृट फाल्ट निकालते हैं दोनों बहुत माइनर सा फाल्ट है जब हम आएंगे इसके लिए तो कभी अलग से ऑनाइल्सिस कर लेंगे इस चीज का तो यह क्या हुआ भूमिघत केबल में किस प्रकार दोस्सको ग्याद किया जा सकता है हमारे बोल रहा हूं इस क्लास का बढ़िया आनंद लेने के लिए पिछली क्लास का आनंद लीजिए ठीक है और आनंद आएगा विच पार्ट आफ द अंडरग्राउंड केबल इज प्रोटेक्टिंग द मेटायलिक सीच अगेस कोराईजन घुमिगत केबल में कौन सभाग धात्वी कौच चनल के से बचाता है बार बार बोलना है कि सिंबास यूज कर लो कुछ नहीं करना है बोला धात्वी कौचन धात्वी कौचन के लिए बोला है सिंबास यूज करो सिंबास बोले तो कोर कोर के बाद इनसुलेसन या अउसे लेटिंग पेपर यो भी समझे यह आपकी मेटैलिक सीच सीथ हो गई कि मेटालिक सीथ हो गई उसके बाद ये वेडिंग हो गई कि यह आर्बरिंग हो गई और यह सर्विंग हो गई अभी मैंने बताया था पिछला कोशन इसके बाद यह देखिए अब बोला है कि आरोही क्रम आरोही क्रम हमने कल बताया है आरोही क्रम में देखोगे तो आपको उपर से नीचे की ओर देखना होगा और आरोही का मतलब होता है बड़े से छोटे की ओर ठीक है बड़े से छोटे का मतलब पकर देखोगे इस तरीके में तो आपका बड़े से छोटे मतलब आरोही आरोही आप सब जानते हैं आप से बेतर बता हैं जरूत नहीं है तो यह माइले रखता है कि आपvantage को कर्षिह यह आप से लिए लहाइं है बस आपको ध्यान देना है मेटैलिक सीट लिखा हुआ है यह देख यह मेटैलिक सीट लिखा हुआ है अब पूछा है मेटैलिक सीट अगेंस मेटैलिक सीट के आगे धात्वी कवच को छान से बचाने के लिए कौन सा है आर्मरिंग serving और कौन सा armoring serving और bedding देखो एक बार बना के देख लेते हैं bedding, armoring, serving देखो यह दिया हुआ है armoring और serving bedding देखो इस समय हम दो चीज को close कर रहे हैं, लाग कर रहे हैं bedding को metallicis को पूछा है, भूमिगत केबल में काउन सभाग धात्वी कवस को 16 से बचाता है अब इसको काउन बचाएगा, इसको काउन बचाएगा, जो इससे उपर होगा वही दो बचाएगा अभी केबल का figure हमने दिखाया इस question के पीछे, देखो ये इस question के उपर हमने दिखाया, आपका क्या था, सिम्बास यूज कर लिजे, इधर से चाहे इधर से यूज कर लिजे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, चार ये यहाँ पर आएगा छोटा सा, चार, 5, 6, 6 को अगर हम मान ले, सर्विंग, चार इसम्बास पांच हमारा क्या हो जाएगा? सिम्बास यूज करने हैं न, तो 5 हमारा क्या हो जाएगा? आर्मरी पांच हमारा क्या हो जाएगा आर्मरिंग, उसके बाद बेडिंग आएगा, हमारा चार पे क्या आएगा, चार नमबर पे क्या आएगा, बेडिंग, चार नमबर पे आएगा बेडिंग, अब देखो, बेडिंग को सुरच्छा कौन देगा, बेडिंग को सुरच्छा देगा, आर्मरीं क्योंकि बेडिंग नीचे है आर्मरीं उसके उपर है बेडिंग को सुरच्छा कौन देगा बेडिंग को सुरच्छा देगा आर्मरीं आर्मरीं उसके उपर है आर्मर है ठीक बेडिंग को सुरच्छा कौन देगा आर्मरीं इसको सुरच्छा कौन देगा तीसरे नम लिए ज्यादा सभूज़ में आएगा तो कहने के मतलब हे यहां कि बशाण क्या बना भाई यह बोला है चौथा नंबर आपका कौन सा है बेडिंग का पाच्वाण नंबर कौन सा मेटैलिक सीट के उपर पूछा है अब देखो उसके पहले कौन से है आगे मेटैलिक सीट तीसरे नंबर पर मेटैलिक सीट है इसको सुरच्छा कौन देगा इसको सुरच्छा कौन देगा बेटिंग देगा यह आपकी मेटैलिक सीट है तीसरे नंबर पर आपकी मेटैलिक सीट इसको सुरचछा कांड देगा जो इसके उपर होगा इसके उपर क्या है Bedding सुरच्छा इसको देगे की नहीं देगी metallic sheet को इसका राइट answer हो जाएगा assessor हौ जाएगा अगला discussion है ii solding iron का उप्योग ना करने के समय stand में क्यों रखना चाहिए solding iron आप सब जानते है solding iron जिससे हम अपने particle को जोडते है अगर हम उसे stand में नहीं रखेंगे एक तो वो heat है अगर heat है दूसरी बाता कि stand में नहीं रखेंगे ऐसे तो क्या होगा हमारा जो टेबल है वो जलने लगेगा टेबल का जो हमारा लेयर है स्ट्रक्चर है इस मूझ सर्फे से वो खराब हो जाएगी क्योंकि वो हीट है हीट में इतनी ज़्यादा छमता होती है किसी भी चीज को नश्ट कर सकती है दूसरा यदि स्टेंड में रखी होगी तो प्रापर वे में रखी होगी ऐसे खड़ी होगी तो पहली चीज तो अगर मालीजे उसमें किसी कारण बस कोई करंट या लीकेज भी आ रहा तो किसी को नहीं लगए तीसरी चीज यदि कोई आएगा अंजान में ऐसे उठा लेगा तो उसका हाथ जल जाएगा तो इसलिए हमेशा सोल्डिंग जो हमारा आइरन है उसका यूज ना होने के बाद स्टेंड में ही रखना चाहिए चाओ था जब खोजोगे जहां से सामाँ उठाते हैं तो घर वाले बोलते हों कि बेटा जहां से उठाना वही पर रख देना ताकि दूसरा कोई आए तो उसको दिक्कत ना हो वही चीज है सोल्डिंग आरन को प्योग ना करते समिश्टेंड में रखना क्यों आउँ सका है पहली चीज़ तो हीट से बचाता है दूसरा हमारे मेज को जहां पर रखेंगे या मेज या टेबल तखत कुछ भी है उसको भी जला सकता है तो इसलिए हमें क्या चाहिए प्रिकासल के हिसाब से मतलब हम जल भी सकते हैं हमारा सामान भी खराब हो सकता है हो सकता है कोई प्लास्टिक का मटेरी रखा वो भी फेल हो जाए मतलब इंसलेट हो जाए कोई पानी की बोटल रखी है पास में उसका इंसलेशन फेल कर देगा बोटल खराब हो जाएगी तो कहने का मतलब तो प्रिवेंट दा बर्न एंड फायर हमने जो बताया आपको तेश नंबर आपका जो दिया हुआ है यहाँ जलने हो अगनी को रोपता है तो प्रिवेंट बर्न एंड फायर जो हमने बताया जल भी सकता है और फायर भी कर सकता है किसी कागश आसके पारह रखा है पूरे कार खाने में अग लगई दुकान में अग लगई इसलिए इसको जूच करते हैं जंक्सन बाक्स में किस प्रकार के टारों के जोड लगाये जाते हैं देखिए वायर जॉइंट हम बोल रहे हैं आपको पढ़ाएंगे वायर जॉइंट बिल्कुल बताएंगे हमारे पास दो कंड़क्टर होते हैं दो कंड़क्टर है ऐसे माल लीजे 15 सेंटीमेटर के हैं 15 सेंटीमेटर कलर चेंज कर लेते हैं ताकि आप लोग का इंटेस्ट बना रहा है नहीं तो बोलने हैं बार बार रेड होगा तो दिमाग आपका रेड हो जाएगा 15-15 cm के दो होते हैं एक देखी प्रेक्टिकल और थियोरी में बहुत अंतर होता है हमारी नीड है किस प्रकार की अब हम इनके दोनों के बीच का इंसुलेशन थोड़ा सा निकाल लेते हैं से दो कंडुक्टर हैं हमारे तो इनका हम साथ साथ सेंटीमीटर या पांच पांच सेंटीमीटर कुछ बेयर कर लिए कुछ हिस्सा हमने बेयर कर लिया बेयर मतलब इंसुलेशन निकाल दिया बेयर कंडुक्टर हो गया यह पार्ट बेयर कंडुक्टर यह पार्ट आपको steps भूलता है जिस्टेप भूलता है ह Ral थाव मोलता है थोड़ा सा क落जसें चोटा कर देते हैं कुछ्छ सदेर के लिए करने चाहते हैं अप यह थोड़ा साभी आकश्टेप बताने जा रहें जड़ेवर्ट मंकम है तो में क्या थर्ड स्टेप में थर्ड स्टेप में क्या करेंगे थर्ड स्टेप में ट्विस्टिंग करने जा रहा है ट्विस्टिंग मतलब मरोडना ट्विस्टिंग करने जा रहा है फोर्ड स्टेप में क्या बनके निकलेगा ये थर्ड स्टेप हो गया है फोरट सिस्टेप में इसको किस तो जो फाइनल 5 निकलेगा पांचवा इस्टेप बन्के निकलेगा या इसी यहीं पर कर देते हैं तो क्या बन्के निकलेगा ऐसे आपका ऐसे दोनों connector आपके twist हो जाएगे आपस में ठीक ऐसे दोनों connector आपस में twist हो जाएगे अब उसका एकदम exact हम पार्ट नहीं बना पाएगे तो यह इसके आपके होते हैं 3-4 step में जिसमें आपको red tail joint बनाना होता है और इसका use कहाँ पे होता है junction box में होता है ठीक अगला question है अगला question पूछा what is the name of joint what is the name of joint पूछा है हम बार बार पूछ रहे हैं यहाँ पे बहुत कुछ तो संभाव नहीं लेकिं कोसिस करते हैं तेकि है मैंने इसको लाया सा यह जाब बनाया था what is the name of joint यह देखे जो जाब बना हुआ जो मेरे हाथ में है पता नहीं आप को दिख रहा है या नहीं दिख रहा है जो जाब बना हुआ है जो मेरे हाथ में जाब है मैंने इसी जाब को बनाया है ताकि आपको दिखा सकूँ देख लीजिए अगर दिख रहा है तो अच्छी बात ही नहीं दिख रहा है तो फिर उसके लिए फिलहाल हमारे पास इतनी ही तो विधा है इस से ज़्यादा हम नहीं दिखा सकते हैं विजुवल्टी आप देखिएगा कोसिस करिएगा वही चीज है हमने इंसुलेशन निकाला हुआ है बीच का और उसके बाद टुस्टिंग करी है तो मैरीड जॉइंट इसकार्प जॉइंट वेस्टन यूनियन जॉइ है 25 है यह देखिए मैरीड जॉइंट इसकार्प जॉइंट वेस्टन यूनियन जॉइंट अभी पिछले पर चुके हैं ब्रिटानिया स्टेट जॉइंट ब्रिटानिया है नहीं और इसकार्प भी नहीं होगा वेस्टन यूनियन हमने वेस्टन यूनियन को कहां पर यूज अगले क्वेश्चन की और अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन होगा बिटानिया जोल का क्या उपी होगा अभी जिसकी बात हो रही थी बिटानिया इस्टेंडिन दे लेंध आप लाइन इंसाइड दा एंड आउट्राइड वाइन इस्टालेशन बिटानिया टी जोईंट होता है मेकैनिकल इस्टेस नाट रिकॉरर अन कंडॉक्टर टैपिंग दा सर्विस कनेक्ट फ्राम ओवरलोड सीरो परी लाइन सेवा में जुडाओ भेतु टैपिंग दा सर्विस कंट्रोल दा फ्राम ओवरहेड लाइन सीरो परी लाइन से जुडाओ भेतु जोडना देखिए जहां पर खिचाओ होता है टैपिंग होती है वहाँ पर हम कौन से यूज करते हैं ब्रिटानिया T-joint हम आपको कल जरूर दिखा देंगे आज को हम लेक नहीं आए हुए हैं भूल गए हैं Britannia T Joint मैं आपको दिखाऊंगा हाल हाल में जब मैं आऊँगा हाल हाल में सबसे पहले दिखाऊंगा Britannia T Joint कैसे होता है? Britannia T Joint का कश्रक्षान कुछ इस प्रकार बनेगा अभी यह नहीं है ऐसे बरहता है conductor उसमें रहता है, twisting उसमें भी होती है, यह जो बीच में फसा दिया जाता है, अभी यह देखिए, पूरा married कर दिया गया, हम बीच में पूरा married नहीं करना है, इस conductor को थोड़ा सा फसा देंगे, तो बनेगा हमारा बिटानिया टीर जाइंड, यह overhead जो सीरो परी लाइन होती ही, वहाँ जोड़ते हैं, क्योंकि वहाँ पे इस में अभी मैं बतानिक कोशिस कर रहा हूँ, कल मैं लेकिया हूँ, मैं सबसे पहले ब्राणियाटी जाइंड दिखाऊंगा आपको, इस conductor के बीच में फसा कर उसके बाद करते हूँ, नीचे तक लाते हैं, ठीक, चलते हैं अगले question की और अगला question है हमारा, 27, 27 question है अगला, 27 question बोल रहा है, which type selling method used for service and repairing work, service and repairing work का मतलब ये होता है, कि जैसे हमने mobile खरीदी, mobile खरीदने के बाद वो एक साल की warranty होती है, या वासिक मसीन ख़दी या induction खरीदा, कुछ भी खरीदा उन समय, एक वर्स की, दो वर्स की particular अपनी, उनकी एक criteria होता, उसके हिसाब से warranty देते हैं, या service देते हैं, service lifetime ह हो सकती है, warranty हमेशा limit में होती है, दो वर्स, चार वर्स, एक वर्स, कुछ भी होती है, लेकि service हो, company जो अच्छी company है, service lifetime देती है, लेकि service में पैसे आपको देना होता है, warranty में, उसकी जिम्मदारी रहती है, company की, कभी-कभी कुछ company ये भी करती है, कि 50% जो आपका, जो खरीद होती है, उसके पाँ जब service होती है, service lifetime होती है, वो company service देती रहे, क्योंकि आप उसके ग्राहाफ हो, service अच्छी होगी, चार लोग को आप बताओगे, फिर वो भी समान purchase करेंगे, तो देखिए उसके लिए बोला, देखिए जब वो warranty है, उसकी repairing करेगा, service देगा, तो वो जाह इनके पास सिर्फ जुगार होता है, technology नहीं होती, और जो आपके agencies होती है, company होती है, उनके पास, भाई वो उसी चीज की agency, उसी चीज की company है, तो उसके पास, उसको पता है कि क्या-क्या defect आ सकते है, भाई, इसमें क्या-क्या repairing की need पर सकती है, तो particular उस च्छेत के लिए वो का काम कर रखा होता है पहले से, अगर ऐसी फार्ट आएगी, या कई खट-कट की आवाज आएगी, तो इस case में कहां से होता है, तो company जो इतना अच्छा best आपको service दे देगी, agency जितना अच्छा देगी, उतना local में आपको कोई नहीं देगा, ठीक है, वही बोला, अब जब उस इसका राई टैंसर इसलिए हो जाएगा, इसका आकार बंदुक के तरीके होता है, और यह जो छोटे छोटे एरिया है, जहां पर हमारे हाथ जो आसानी से नहीं पहुंच चकते हैं, यह उस पर्टिकुदार एरिया में भी पहुंच जाएगा, क्योंकि हम बहुत छोटी सी ज सकती है, हमारा हास पहुंच नहीं सकता है, तो वहाँ पर हम सोल्डिंग गन से, वहाँ पर अपना प्रक्रिया सोल्डिंग गन से इसलिए करते हैं, ताकि अगर देखी, वहाँ पर हम सोल्डिंग गन को यूज नहीं करेंगे, और हमें वहाँ पर सोल्ड करना है, तो इसके ल डूसरा उसमें नुकसां प्रशाझों करेगा कि अगला कॉस्चेन बोल रहा विच्थ में बिदी स्डॉल इस दायो जब्रूंदिंग मैफड़ का बाबा काहे किर रहर दिप सोलडिंग मैफड़ का यूज क्या होता एक मतलब हम समझे की छोटी सी जगह यह या गहरी जगह मतलब छोटी जगह संकीद जगह अब कभी अपने देखा होगा जो अच्छी electronics के हैं या इलेक्ट्र मेकेनिकल के हैं उन्होंने या बेसिकली लगबंग लगबंगों सभी देखे होंगे PCB का नाम सभी जानते हैं printed circuit board उसका full farm होता है PCB PCB बोले तो printed circuit board PCB बोले तो printed circuit board ठीक यह किस प्रकार होता है electronics के जो अच्छे है आइंड गेट आर्ड गेट नार्ड गेट का यह सब प्रेटिकल किये हैं वो सब जानते होंगे उसमें छोटे छोटे पार्ट बाले होते हैं सबकी अपनी बस बार होती है ठीक ऐसे ऐसे आप सब्सक्राइब कर सकते हैं सिरीज में जैसे चाहिए आप पूरब PCB है यह प्रिंटेट सर्किट बोर्ड प्रिंटेट सर्किट बोर्ड ठीक है जो बच्चे PLC और यूज किये PLC SCADA कोर्स किये वहां पर PCB भी रहती है PCB बोर्ड का यूज होता है आपने देखा होगा प्रोग्रामिंग लाजिक कंट्रोलर वहां पर PCB पैनल बोर्ड होता है यह चोटे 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 करनेक्सें अब इनमें इसमें हमें इसमें करना है तो बताइए हमारे हाथ कैसे पहुंचेगा बिलकुल छोटे-चोटे नार्मल बहुत मुझे लग रहा कि 0.2 cm इसे होनुआ होता है बहुत छोटा जीन that. में का मुझे है जोता है कि यद नहीं आ रहा हम जोटे से चोटे माइनर माइनर लेस होते हैं वहां पे आपको जीव सोल्डिंग किby में चोटे भागों की स्विडिंग यह दिया हुआ है कि PCB में चोटे भागों की कि इसका राइट अंसर हो जाएगा अगला चुशन चलते हैं अगला कोश्चन बोला हुआ है मैंने आपको बताया था कि वहांपर भूमी कट के बल अधर का दिख रहा है यह सीथ है यह सीथ है यह कोर कि उसके बाद इस सरी के इसमें भी आवरान होता अब देखिए इस फिगर में नहीं दिख रहा है अगर आप गौर से देखेंगे तो तीन देखिए दिखाया हुआ है जूट, फिलिंग केविल, आर्वरी, लेट सीथ, पेपर इंसुलेशन यही बताया जो पूछा हुआ है इस एरिया का, किसका यह काँसा आरिया है, लेट सीथ है लेट सीथ क्या होता है एक प्रकार का इंसुलेटिंग माइशियल राइट आंसर लेट सीथ अगला, which insulating material is used as hot pouring compound for making joint in underground cable कौन सा कुचालक पदाथ घूमिगत केबल में गर्म योगिक, योगिक बोले तो compound की तरह डाला जाता है polymer cast resin, bituminis, epoxy cast resin इसमें कोई बहुत अंतल नहीं होता है epoxy resin और guessed resin घ्क है, ज्यादा बेटर होता है epoxy resin bituminis, योगिक, poly यह भी जहीं यह याँ उज गाई, यह हो नहीं इसका right answer होगा B to minus B to minus यूज़ करते हैं compound के रूप में किसमें कुछ आलक पदार्थों में underground cable में जो हम compound के रूप में consummate यूज़ करते हैं B to minus compound यूज़ करते हैं ठीक है ये रहे आज की हमारे सांदार धुवादार 15 question series अगली class में फिर से मिलेंगे कल आपको बहुत सारे joint के बारे में बताएंगे जैसे आपका विटानिया T joint है Western Union joint है कल की class में सबसे पहले हम joint के बारे में आपको भी स्तार से बता देंगे अगर आपको इस चैनल सा जानकारी मिल रही है आपको अच्छा लग रहा आपको यह महसूस हो रहा कि इस जानकारी जो दी गई है वो सही है हमारे फायदे की है तो उन बच्चों को भी पहुँचाएं जो इस सुविधा से बंचित हैं और इस class का free में PDF चाहिए online mark test देना है तो आप बोले www.globaliti.org पर जाईए और सुविधा का लाव उठाईए आज की class यहीं तक है रखते हैं धन्यवाद, नमस्कार